So hello my beautiful souls, welcome to my channel People Tarot. So guys, कैसे हो आप सब लोग? Good evening everyone. So guys, आज मैं आपके लिए रीडिंग लेकर आ गई हूँ। आपके पर्सन की feelings अभी क्या चल रही हैं, current feelings उनकी क्या हैं एंड गाइस उनका नेक्स्ट एक्शन क्या होगा, ओके, क्या सोच रहे हैं वो अभी आपके बारे में। सो गाइस आपके सामने आज आ, उनकी या अपनी राशि, आप, आप अपनी राशि चूज करना, ओके, एरीज, लियो, सैज अगर आपकी राशि है या फिर जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस, तो गाइस आप फर्स्ट पाइल चूज कर लीजिएगा, ओके। या गाइस आपकी राशि है Taurus, Virgo, Capricorn, Cancer, Scorpio, Pisces, तो गाइस आप सेकंड पाइल चूज कर लीजिएगा। एंड गाइस टाइम स्टैम्प्स डिस्क्रिप्शन में होंगी, ओके। एंड लाइक कर दीजिएगा रीडिंग को and subscribe to my channel, okay, so that हमारी फैमिली और बड़ी हो जल्दी से। एंड गाइस अभी देख लेते हैं, ज़्यादा बड़ी रीडिंग नहीं होगी। Aries, Leo, Leo, Sag, Gemini, Libra, Aquarius अगर आपका sun, moon, rising and north node में आता है या आपको अपने पर्सन के साइंस का पता है तो गाइज आप फर्स्ट पाइल चूज की हो, ओके। एंड गाइज देख लेते हैं आपके पर्सन अभी आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, उनकी क्या थिंकिंग चल रही है आपके बारे में, ओके। गाइज उनका नेक्स्ट एक्शन हम एंड में देखेंगे, ओके, लास्ट में। सो, यहाँ से पहले देख लेते हैं क्या सोच रहे हैं वो आपके बारे में अभी, ओके। किंग ऑफ वॉन्ड्स आया है first card, the emperor, okay. So guys अगर आप इंस्टाग्राम पे हो तो आप वहाँ पे भी फॉलो कर सकते हो मुझे, ठीक है। आपकी, आपको अगर आईडी नहीं पता तो गाइज आप सीधा जाकर इंस्टा अबाउट सेक्शन में जाना, वहाँ पे इंस्टाग्राम लिखा होगा, वहाँ से आप सीधा पहुँच जाओगे, ठीक है। अगर आप फॉलो करना चाहो तो कर सकते हो। एंड गाइस मैंने एरीज, लियो, सैजिटेरियस, सैजिटेरियस रह गया बस, वो इवनिंग में डाल दूंगी मैं, ठीक है, अभी जब आपके पास रीडिंग जब पहुँचेगी, ठीक है। सो इस टाइम आपको वो भी मिल जाएगी सैजिटेरियस साइन की भी रीडिंग। सो गाइस मैंने वहाँ पे मंथली रीडिंग डाली है मार्च मंथ की, ठीक है। ज़्यादा बड़ी रीडिंग्स नहीं है, लाइक यहाँ पे हम जैसे स्टोरीज डालते हैं, ठीक है, वहाँ पे भी रील्स चलती हैं तो वहाँ वैसे ही है, आप रील्स के एरिया में जाकर देख सकते हो, okay. So two of swords, okay. So guys आपके पर्सन बहुत ज़्यादा पैशनेट होकर आपकी तरफ आना चाहते हैं। आपके लिए मुझे ऐसा लगना, मुझे ऐसा कुछ नहीं लग रहा कि आप दोनों में बात नहीं हो रही है, बस दोनों ने पेशेंस बना के रखा हुआ है, सरेंडर किया हुआ है इस रिश्ते को कि आपको पता है कि ये एक जर्नी है, आप किसी जर्नी में हो, सोलमेट जर्नी हो सकती है, ट्विन फ्लेम जर्नी हो सकती है, ओके। सो आप दोनों ही जर्नी में हो, आपको पेशेंस के साथ ही एक दूसरे के साथ आगे बढ़ना होगा। आपके फादर के साथ भी कुछ ना कुछ दिख रहा है गाइज। ओके, आपके फादर फिगर जो भी है या उनके फादर के साथ उनका बहुत अच्छा कहीं पे घूमने गए होंगे गाइज, या फिर किसी की शादी वगैरह में अपने फादर के साथ वो गए होंगे, यहाँ पे ये दिख रहा है। एंड गाइज आपके पर्सन आपके बारे में फील कर पा रहे हैं, या आपके बारे में आ, अपने फादर से कोई बात कर सकते हैं, ठीक है, क्या पता आपके बारे में बात कर लें। एंड यहाँ पे कंफ्यूजन दिख रही है guys, two of swords, three of swords, nine of swords, mentally mentally conflict दिख रहा है गाइज यहाँ पे। ओके, मून साइकिल्स आपको बहुत इफेक्ट कर रहे हैं। अभी अभी न्यू मून हुआ है तो गाइज फुल मून और न्यू मून। सो गाइज आपको कहा जा रहा है कि जो भी आपके माइंड में कॉन्फ्लिक्ट्स चल रहे हैं उसको ख़त्म कर दीजिए। ओके, because वो पर्सन आपके अपनी फैमिली से भी शायद आपके बारे में बात कर रहे हैं। ओके, I think वो आपसे मैरिज करना चाहते हैं आपके पर्सन। ओके, एंड पेशेंस बना के रखा हुआ है गाइज उन्होंने। एंड किंग है तो गाइज अपनी लाइफ में स्टेबल है वो, उनके पास कोई ना कोई स्टेबल जॉब है या फिर चाहे प्राइवेट जॉब है बट वो भी स्टेबल जॉब है, ठीक है। एंड यहाँ अगर आप अपना बिजनेस है बट यहाँ पे बिजनेस बिजनेस भी हो सकता है तो गाइज वो भी स्टेबल है, ठीक है। उनके फादर फिगर या अपने चाचा पापा, ठीक है, पापा मामा, ठीक है, उनसे वो बात करेंगे आपके बारे में, मुझे दिख रहा है। या फिर अपने फादर के साथ कहीं पे जा रहे हैं मैरिज वगैरह में, ठीक है। किसी किसी के तो पर्सन की भी शादी हो सकती है, ठीक है, मुझे नहीं पता कौन है वो पर्सन, बट uh, कोई कोई ऐसा पर्सन हो सकता है जिसके पर्सन की ही शादी है, कोई गर्ल ऐसी हो, ठीक है। uh, आपने बहुत पेशेंस रखा है, ये भी इस, इसमें सिचुएशन बन सकती है, आपने पेशेंस रखा है इस रिश्ते में, बट गाइस आपके बारे में उतना बात नहीं बन पाया, ठीक है, आप दोनों का रिश्ता नहीं लिखा हुआ था डेस्टिनी की तरफ से। सो गाइस अगर आपको हीलिंग चाहिए तो door to personal healing and happiness आपके लिए ओपन किया जा रहा है यूनिवर्स की तरफ से। एंड गाइस अगर आप इतना नहीं सोच रहे हो इन सब चीज़ों के बारे में तो गाइस आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आपके लिए डोर्स ओपन है हीलिंग एंड हैप्पीनेस के लिए। एंड गाइस आपको ये कहा जा रहा है, अगर ये सिचुएशन नहीं है, मैं आपको डराना नहीं चाहती हूँ, ठीक है। टैरो कार्ड रीडिंग्स क्या होता है, रियलिटी बताना। किसी किसी के पर्सन की भी शादी हो रही होगी, मुझे नहीं पता ना, बट यस बहुत लोग देखते हैं। तो आपको कहा जा रहा है आपके पर्सन या फिर कहीं पे शादी के, के लिए जा रहे हैं या उनको किसी सिचुएशन में विक्ट्री मिल सकती है, ठीक है, ये भी सिचुएशन हो सकती है। आपके बारे में बहुत अच्छा सोचते हुए दिख रहे हैं, ठीक है, पैशनेट हैं आपको लेकर एंड अपनी feelings को आपको दिखा रहे हैं, ठीक है। एंड गाइस यहाँ पे आप सोलमेट हो सकते हो एक दूसरे के साथ, आप दोनों की ग्रोथ एक दूसरे के साथ ही लिखी हुई है, ओके। एंड स्ट्रेंथ गाइस, आप दोनों की लाइफ में स्ट्रेंथ है, आपको स्ट्रेंथ मिलते हुए दिख रही है। फायर साइन के पर्सन हो सकते हैं आपकी, एरिस, लियो, सैजिटेरियस, तीनों ही कार्ड्स फायर साइन, चारों ही कार्ड्स फायर साइंस के थे यहाँ पे। एंड ये भी लियो साइन आ चुका है। दो मेजर अरकाना भी फायर साइंस के ही थे, Aries and Sagittarius. So guys angel of strength आपके साथ है।
वॉकिंग अवे, आपको किसी सिचुएशन से अगर वॉक अवे करने की सिचुएशन है, ठीक है, तो करनी चाहिए आपको, वॉक अवे कर लेना चाहिए गाइज, ओके। एंड स्ट्रेंथ आपको मिलते हुए दिख रही है यहाँ पे, एंजल ऑफ स्ट्रेंथ आपके साथ हैं। आप गाइज आपके पर्सन डॉक्टर हो सकते हैं या आप हो सकते हो, ठीक है, मतलब डेंटिस्ट वगैरह भी हो सकते हैं। आपके लिए आपकी लाइफ में पीस आ रही है, लव आ रहा है आपकी लाइफ में, ओके। लोटस कितना स्पिरिचुअल होता है आपकी लाइफ में, अगर आप स्पिरिचुअल हो गाइज तो बहुत अच्छी बात है आपकी लाइफ में, अगर आपकी स्पिरिचुअल अवेकनिंग हो सकती है, ओके। पेशेंस बना के रखना है हर एक सिचुएशन में, आपको बस ये कहा जा रहा है। ये ना यांग गाइज, 22 नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है। आपकी एनर्जीज को बैलेंस करिए अगर आप बैलेंस फील नहीं करते हो, ठीक है। सो आपको कहा जा रहा है अपनी एनर्जीज को बैलेंस करिए प्लीज़, ठीक है, एंड सो दैट आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ पाओ, वॉक अवे कर पाओ। अगर किसी सिचुएशन से यहाँ कहीं घूमने भी जाना है तो ऑफकोर्स अपने आप आपकी टेंशन्स दूर होंगे वहाँ पे जाके, और टेंशन्स मत ले लेना, ओके। सो 27 नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है, 34, 50, 22, 22 मास्टर नंबर होता है, ओके। सो आपका लाइफ पाथ नंबर हो सकता है। सो गाइज यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ 22 डेट को कुछ हुआ होगा, 22 या 27 जो आने वाली है गाइज, ठीक है। सो उसमें कुछ ना कुछ आपको देखने को मिल सकता है, ठीक है, आपके रिश्ते के through. Oh wow, 10 of cups guys, आपके पर्सन अपनी इमेजिनेशंस के बारे में अपने नेक्स्ट एक्शन में आपके लिए सोच रहे हैं, ओके। आपको अपनी फैमिली में एंटर करवाना चाहते हैं, या तो कई कई कुछ लोगों की तो शादी ही है जिनके ये साइंस हैं, ऑफ कोर्स शादियां भी बहुत हो रही हैं, ठीक है, वो रीडिंग नहीं देखेंगे बट यस उनकी लाइफ में जो आपके पर्सन है फायर साइन के ही होंगे। वाओ गाइज, यहाँ से आपके लिए एम्परर था एंड सी दिस, यहाँ पे एम्प्रेस आ चुका है गाइज। दोनों ही डिवाइन काउंटर पार्ट्स हो आप लोग, ओके। उनका नेक्स्ट एक्शन ये होगा, उनको पता चल जाएगा कि आप डिवाइन काउंटर पार्ट्स हो। वो आपके साथ अपनी इमेजिनेशंस में एंड आपके साथ ही फैमिली बनाना चाहते हैं, ठीक है। Wow guys, see this lovers card is here. Wow guys, बहुत अच्छे नेक्स्ट एक्शन में बहुत अच्छे कार्ड्स आए हैं आपके लिए। सो ऑफ कोर्स आपकी लाइफ में चेंज आ रहा है, ट्रांसफॉर्मेशन हो रही है गाइज आपके रिश्ते में, ठीक है, चेंजेस आ रहे हैं। एंड गाइज अगर आपने इंस्टा पे नहीं फॉलो किया तो कर सकते हो आप वहाँ पे जाकर, ओके। एंड फोर्स नहीं कर रही हूँ बट आपकी विश है, आपको करना है तो कर सकते हो आप वहाँ पे। सो, मैंने एरीज लियो सैज की तो डाल ही दी है, ठीक है। सैजिटेरियस इवनिंग तक चली जाएगी जब आपकी ये रीडिंग जाएगी, ओके। सो लवर्स की फीलिंग्स आई हैं आपके पर्सन की आपके लिए। ट्विन फ्लेम हो सकते हो गाइज, यहाँ पे मैं ये बोल सकती हूँ बिकॉज यहाँ पे भी वाओ, यहाँ से देख लीजिए आप, सी दिस, यहाँ पे हार्ट ब्रोकन हार्ट है ये गाइस, आपकी सिचुएशन कुछ हो सकता है, ठीक है। यहाँ पे भी थ्री ऑफ स्वॉर्ड्स आया था बॉटम से। सो, अगर आपका हार्ट ब्रोकन हुआ है गाइस तो आपकी लाइफ में कोई न्यू पर्सन आ सकते हैं या यही पर्सन आपको अगर दिल दुखाया है इस पर्सन ने तो गाइस आपको जस्टिस दिया जाएगा, जजमेंट दी जाएगी। कॉन्ट्रैक्ट लिखवा कर लाए हो गाइस आप एक दूसरे के साथ, केयरिंग कनेक्शन है ये दोनों का आपका। Okay so guys like this video, subscribe to my channel, bell icon को दबा देना एंड कमेंट सेक्शन में बताना कैसी लगी आपको रीडिंग। अभी के लिए इतना ही। Har Har Mahadev guys, Radhe Radhe, bye. So hello my beautiful souls, welcome to my channel People Tarot. So guys कैसे हो आप सब लोग? आई होप आप सब लोग अच्छे और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे होगे। सो गाइस आज मैं आपके लिए रीडिंग लेकर आ गई हूँ आपके पर्सन के Current feelings क्या चल रही हैं एंड ऑल्सो उनकी next action लास्ट में देख लेंगे इस टेक्स्ट से। ओके सो गाइस अगर आपकी साइंस ये है, आपकी राशि sun moon rising and north node में ये आती है, टॉरस हो गया, कैप्रिकॉन, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, यहाँ गाइस आपके पर्सन की है ये, अगर आपको पता है उनकी राशि। सो गाइस देख लेते हैं उनकी Current feelings क्या चल रही है। फर्स्ट पाइल तो बहुत ही ज़्यादा बेस्ट रीडिंग आई है गाइस, मुझे तो इतना अच्छा लग रहा है ना उसको करके। Okay so good evening everyone. Okay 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 first card आ चुके हैं आपके लिए, नाइन ऑफ स्वॉर्ड्स। ओके आपके पर्सन आपके बारे में Kya Soch Rahe Hai इस time? Nine of swords, eight of pentacles, ace of cups, wow wow, fool. Okay समझ चुकी हूँ मैं क्या हो रहा है यहाँ पे। वाओ, बॉटम से है नाइट ऑफ कप्स गाइस। आपके पर्सन गाइस न्यू बिगनिंग्स करना चाहते हैं आपके साथ। ओके अगर आपके दोनों में अच्छा नहीं चल रहा था कुछ भी, ठीक है, सो आपको कहा जा रहा है कोई बात नहीं, वेट करिए थोड़ा सा, न्यू बिगनिंग्स उनकी तरफ से ही आएगी, वो ही चाहेंगे आपके साथ आगे बढ़ना, ठीक है, अपनी लाइफ को बिताना। एंड ऑल्सो आपको फ्रीडम मिलते हुए भी दिख रही है किस सिचुएशन में। एंड आपके पर्सन सोच है कि उनका प्यार आपके लिए ओवरफ्लो हो रहा है, ओके आपकी तरफ आना चाहते हैं। अगर आप दोनों में नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन चल रहा है तो गाइस आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आपके पर्सन इस सिचुएशन में आ जाएंगे कि आपसे बात करना चाहेंगे बट उनकी वर्क की वजह से वो नहीं कर रहे हैं आई थिंक, ठीक है, वर्क उनका कैरियर जो बना रहे हैं उसकी वजह से गाइस वो आपसे बात नहीं कर पा रहे हैं, इसलिए हो सकता है, ठीक है। एंड द फूल कार्ड है यहाँ पे, आपके पास डॉग हो सकता है या आपके पर्सन के पास डॉग हो सकता है गाइस, तो वो उनके उसके साथ अपना टाइम बिता रहे हैं, ठीक है, घूम फिर रहे हैं। एंड एस ऑफ कप्स है, न्यू बिगनिंग्स आ रही हैं लव में, ठीक है, आपके अगर आप किसी पर्सन से ब्रेकअप करके आगे बढ़ चुके हैं, ये भी सिचुएशन हो सकती है। ओके सो गाइस आपको कहा जा रहा है कोई बात नहीं, आप आगे बढ़िए, ठीक है, आपकी सिचुएशन में न्यू बिगनिंग्स लाई जाएंगे यूनिवर्स की तरफ से, आप फ्रीडम फील करिए, अभी अपने कैरियर के ऊपर फोकस करिए।
And guys आपकी तरफ न्यू पर्सन आ रहे हैं। सी दिस वाटर साइन के पर्सन है, एस ऑफ कप्स, यहाँ पे भी कप पकड़ा हुआ है एंड यहाँ पे भी कप है। तो गाइज यूनिवर्स की तरफ से ही आपको गिफ्ट होगा ये, ये पर्सन का आना आपकी लाइफ में। सो, अपने घोड़े पे सवार होकर आपके लिए वे पर्सन आ रहे हैं गाइज आपकी लाइफ में। सो, वेट करिए थोड़ा सा, अगर अभी किसी पर्सन के साथ आप अभी हो, ओके, सो, उनकी वजह से अगर आपकी रातों की नींद उड़ी हुई है, वो आपसे बात नहीं कर पा रहे हैं, वो अपने काम के ऊपर फोकस कर रहे हैं, अपनी जॉब के ऊपर फोकस करें, अपने कैरियर बनाने के ऊपर फोकस करें, तो गाइज वेट करिए, ओके। आपकी लाइफ में न्यू बिगनिंग्स जरूर आएंगे। दो न्यू बिगनिंग्स के ही कार्ड्स हैं। आपकी लाइफ में कोई वाटर साइन के पर्सन आ सकते हैं, Cancer, Scorpio, Pisces, Aries sign. वैसे तो यहाँ पे सारे के सारे ही, अ, साइंस आ चुके हैं। फायरी एनर्जीज भी हैं यहाँ पे, अ, कप्स की एनर्जीज हैं, इमोशंस दिख रहे हैं यहाँ पे, स्वॉर्ड्स, मेंटली, अ, मेंटेलिटी उनकी दिख रही है, ठीक है, क्या सोच रहे हैं वो। एंड पेंटिकल्स की भी एनर्जीज हैं, मनी अबंडेंस की भी एनर्जीज हैं आपके पर्सन के पास, ओके। सो गाइज यहाँ से देख लेते हैं और क्या आ रहा है आपके लिए, आगे आने वाले टाइम में क्या हो सकता है आपके रिश्ते में। ओ माय गॉड गाइज, इतना शफल करने के बाद सेम कार्ड आया है मिडल से। वाओ गाइज, आप देख सकते हो फर्स्ट पाइल में भी यही कार्ड आया है, door to personal healing and happiness. Guys it's okay, अगर जो भी आपकी लाइफ में चल रहा है अपनी हीलिंग के ऊपर फोकस करिए, अपनी खुशियों के ऊपर फोकस करिए, okay. Wow, sun is here, okay. So guys अगर आप इंस्टाग्राम पे हो तो आप वहाँ पे फॉलो कर सकते हो मुझे, ठीक है। आपके आ, मैंने अबाउट में डाल रखी है, ठीक है, अपनी आईडी इंस्टाग्राम की, आप फॉलो कर सकते हो वहाँ पे मुझे जाकर। And oh my god guys, see this, first pile में भी सेम ये कार्ड लास्ट में बॉटम से आया था और यही कार्ड फर्स्ट आया था। And what a miracle guys, ये मिरेकल्स ही होते हैं, ठीक है। So first pile and second pile guys, आपका सन मून राइजिंग, आप दोनों ही पाइल देखने आ गए हो, सो ऐसा भी हो सकता है। फोर चक्रा आर्केंजल रेफियल है, यहाँ पे सन है, door to personal healing and happiness है। ऑफ कोर्स अगर आपका दिल दुखाया है, किसी ने हार्ट ब्रेक किया है गाइस, तो आपके लिए आर्केंजल रेफियल आपके साथ हैं। आपका वो अगर हर्ट हुए हो तो आपको उस सिचुएशन से बाहर निकालेंगे, आपको हील करेंगे। आपके लिए डोर्स भी ओपन है अपनी हीलिंग के लिए, आपकी हैप्पीनेस के लिए, ओके। सन कार्ड है, यहाँ पे आपको खुशियाँ मिलते हुए दिख रही हैं, आपकी लाइफ में बहुत सारी खुशियाँ आते हुए भी दिख रही हैं, ओके। एंड कहीं पे घूमने जा सकते हो जहाँ पे पानी हो, नदी हो, ठीक है, तो ऑफ कोर्स जाना ज़रूर। स्टडी के ऊपर फोकस करिए, अपनी बुक्स दिख रही हैं मुझे यहाँ पे आपके लिए, ठीक है। न्यू बुक्स आप रीड कर सकते हो या कर रहे होगे। एंड आपके पर्सन आपके बारे में बहुत अच्छा सोच रहे हैं, अपना हार्ट ओपन कर रहे करके आपकी तरफ आना चाहते हैं, अपनी एनर्जीज को बैलेंस करके आपकी तरफ आना चाहते हैं, ओके। 22 नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है, मास्टर नंबर होता है, लव एंड हार्मनी का ही नंबर होता है, ओके। एंड 1 नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है 7 11 guys, 7 and 11, wow.
गाइस अगर आपको पता हो तो सेवन नंबर स्पिरिचुअलिटी का होता है, okay, God, universe. So eleven number guys manifestations का होता है। 1111 आपके लव ऑफ लव में अगर देखें तो आपके पर्सन के लिए होता है कि वो आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं, ठीक है, आपके बारे में ही अभी सोच रहे हैं, आपको लव की वाइब्स भेज रहे हैं, ऐसा होता है, ठीक है। आपकी लाइफ में पीस आते हुए देख रही हूँ मैं। And guys door to personal healing and happiness का ओपन है आपके लिए, तो ऑफ कोर्स आपको कहा जा रहा है अपनी एनर्जीज को बैलेंस करिए। अगर आपकी एनर्जीज बैलेंस में नहीं होंगी तो आपके पर्सन कैसे आपकी तरफ आ पाएंगे। यहाँ पे वाटर एंड फायर एनर्जीज दिख रही हैं, आप दोनों ही वाटर एंड फायर एनर्जीज का कॉम्बिनेशन हो सकते हो, ओके। यहाँ पे भी वाटर साइन दिखाया एंड फायर है, यहाँ पे मैंने दिखाया ना आपको, एरीज साइन के हो सकते हैं आपके person guys, and water sign के हो सकते हैं Cancer, Scorpio, Pisces, okay. So guys यहाँ से उनका नेक्स्ट एक्शन देखेंगे हम। एंड गाइज उनका हार्ट चक्र ओपन किया जा रहा है अभी आपके लिए, एंड ऑल्सो आपके लिए डोर्स भी ओपन है पर्सनल हीलिंग एंड हैप्पीनेस के, एंड खुशियाँ आ रही हैं आपकी लाइफ में। एंड किसी की शादी वगैरह भी अटेंड कर सकते हो गाइज आप, बिकॉज जहाँ पे म्यूज़िक वगैरह या फिर आप म्यूज़िक को समझने लगोगे, लाइंस को जैसे समझना, ठीक है, वैसे समझोगे, आने आपके पर्सन समझते हैं कि यस आप उनके लिए बेस्ट हो, ठीक है, आपके साथ अपना बेबी भी सोच रहे हैं वो, बिकॉज या गाइज ये भी हो सकता है उनकी फैमिली में किसी के बेबी हुआ हो या आपकी फैमिली में किसी के बेबी हुआ हो एंड आपको न्यूज़ मिले कुछ सिचुएशन उनके यहाँ फंक्शन है या कुछ, ठीक है। एंड अबंडेंस दिख रही है गाइज, जो भी काम कर रहे हो गाइस करते रहो, अगर कर रहे हो किसी के ऊपर काम, ठीक है। सो यहाँ से देख लेते हैं गाइस। एंड आपके पर्सन समझ रहे हैं कि आप अपनी लाइफ के ऊपर हार्ड वर्क करते हुए दिख रहे हो उनको, ठीक है। आप भी कोई ना कोई काम स्टार्ट किया हुआ है तो गाइस आप उसके ऊपर काम कर रहे हो, ठीक है। सो गाइस यहाँ से देख लेते हैं आपके पर्सन का नेक्स्ट एक्शन। फर्स्ट पाइल में तो बहुत ही अच्छा आया था सब कुछ। फादर ऑफ वॉन्ड्स, वाओ, वहाँ पे टैरो कार्ड से यहाँ पे किंग ऑफ वॉन्ड्स सबसे पहले आया था एंड यहाँ पे भी किंग ऑफ वॉन्ड्स आ चुके हैं। सो गाइस थोड़ी सी स्नेक की एनर्जी दिखी है तो ऑफ कोर्स थोड़ा सा बच के रहना लोग किसी से, ठीक है। अगर कोई फायर साइन के पर्सन आपके नहीं है तो गाइज आपको कुछ ना कुछ नुकसान पहुंचाने, आपका यूज़ करने आ सकता है कोई पर्सन। सो आपके पर्सन की अगर ये एनर्जीज है तो ऑफकोर्स आपके पर्सन आपके लिए पैशनेट होकर आपकी तरफ आना चाहते हैं, ठीक है। बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन फील कर रहे हैं, आपकी तरफ आना चाहते हैं नेक्स्ट एक्शन में। Father of cups, okay, king of cups, अपने इमोशंस दिखा सकते हैं आपको, शो करेंगे अपने इमोशंस वो आपको, ठीक है। तभी यहाँ पे ये ना यांग भी आया है एंड बहुत ज़्यादा इमोशनली आपके साथ अटैच हो जाएंगे गाइस इस आने वाले टाइम में। एंड उनके नेक्स्ट एक्शन में ही ये आया है तो ऑफकोर्स दो किंग्स की सिचुएशन आई है तो गाइस आपकी लाइफ में या तो दो पर्सनस हो सकते हैं, ठीक है। एक पर्सन के बारे में आप नहीं सोच रहे हो, ठीक है, आपकी लाइफ में दो पर्सनस हैं, एक आपका कोई फ्रेंड हो सकता है या एक आपका बीएफ वगैरह हो सकता है, ठीक है। सो यहाँ से देख लेते हैं, एक पर्सन आपके लिए पैशनेट है, आपके अट्रैक्शन फील करता है आपके लिए, ठीक है। एक पर्सन आपके लिए बहुत ज़्यादा इमोशनल है, इमोशनली अटैच्ड है आपसे, उनका उसका नेचर बहुत ही ज़्यादा प्यार भरा है, ठीक है। एंड दूसरा थोड़ा सा लड़ने लड़ भी लेता है, ठीक है, फायर साइन का, ठीक है। फायर एनर्जीज हैं तो ऑफकोर्स एंगल तो होगा ही। फोर ऑफ पेंटिकल्स है यहाँ पे। उनके नेक्स्ट सेक्शन में फोर ऑफ पेंटिकल्स का आना मीन्स वो थोड़े से आ, अपनी कंफर्टेबल सिचुएशन में रहना पसंद करेंगे, ठीक है, बिकॉज वो किंग है, थोड़ी ईगो भी रखेंगे आपकी तरफ, बट आपकी तरफ आ सकते हैं, ठीक है। एंड ऑल्सो यहाँ पे टेन ऑफ स्वॉर्ड्स भी है। यहाँ पे उनकी लाइफ में ऐसा लग रहा है उनको कि सब कुछ ख़त्म हो गया है, ठीक है। उनकी लाइफ में क्या चल रहा है, कुछ नहीं चल रहा है, ठीक है। नेक्स्ट एक्शन में गाइज वो सब कुछ ख़त्म करके आपकी तरफ आएंगे एंड जो भी उनकी लाइफ में चल रहा है उसकी उसको एंड करके आपकी तरफ आ सकते हैं, ठीक है। सो गाइज अभी के लिए इतना ही। लाइक कर दीजिएगा रीडिंग को, अगर आप इंस्टाग्राम पे हो तो वहाँ फॉलो कर सकते हो आप, ठीक है। मेरी आईडी आप अबाउट सेक्शन में देख सकते हो, ठीक है, इंस्टाग्राम जहाँ पे लिखा हुआ है, एंड वहाँ पे जाके आप फॉलो कर सकते हो। एरिस लियो सैज एरिस लियो डाल चुकी हूँ अभी, एंड सैजिटेरियस इवनिंग में डाल दूँगी। सो, ऐसे ही मंथली रीडिंग मार्च की वहाँ पे छोटे छोटे रील्स ओके मैं डाला करूँगी। सो गाइज अभी के लिए इतना ही। Har Har Mahadev guys, Radhe Radhe, bye.